जैसा कि आप जानते ही हैं अभिशेक बच्चन इस वक्त घायल होने की वजह से हॉस्पिटल में लीलावती हॉस्पिटल में अपना ट्रीट्मेंट करा रहे हैं यही कारण है कि अभिशेक बच्चन के फैंस काफी जादा उनकी सिहत को लेकर चिंतिब भी है तो आपको हमार इस रिपोर्ट में अभिशेक बच्चन के सिहत को लेकर चिंता तो काफी जादा बड़ी है लोगों की बात की जाए तो आपको हम जानकारी हमाज रिपोर्ट में ये भी देना चाहेंगे कि वाकए में अभिशेक बच्चन को लेकर लोगों की चिंता जो है क्य काफी जादा बड़ी है और वो इसकी वजह ये है कि अविशेक पहले भी ऐसे इंजिर्ड हो चुके हैं अविशेक बच्चन को शूटिंग के दौरान इंजिरीज पहले भी हुई है ये बात अलग है कि लोग उनके स्ट्रगल के बारे में नहीं जानते हैं आज अविशेक बच्चन के बारे में बताना शाहिं के हम आप सभी को इंजिरीज की वजह से जिस अविशेक बच्चन को काफी प्राब्लम से डील करना पल रहा है इससे पहले भी उन्हें इंजिरीज की वजह से काफी तकलीफ रही है इस बार तो उनके राइट हैंड में चो चोट लगी थी सालों पहले और वो उस वक्त भी प्रमोशन कर रहे थे साल 2011 की बात है बोल बच्चन की फिल्म की शूटिंग के दौरान भी वो हर्ड थे जी हां तब भी उन्हें काफी जादा चोट लग गई थी और माने उस वक्त की तो देवगन के साथ वो कर रहे थे का आखों के सामने यहादसा हुआ था और ऐसा रिस्क लोग नहीं लेना चाहते थे संज सरजरी की जरूरती आक्टर को इससे बाहर निकलने के लिए माने अगर खबरों की तो लिलावती हॉस्पिटल में उन्हें एडमिट किया गया था तब भी 15 सितंबर को यह खबर अज़देवगन के इंजिरीज की खबर आई थी खेर आपको शायद मालूम होना हो लेकिन अभिशेग बच्चन को सीधा उसे एक्सरेंट के बाद स्पिटल ले जाया गया था और कहा जाता है कि आखों में अज़देवगन के भी चूट लगी थी और अभिशेग बच्चन जाने के बाद मार सरजरी की ज़रूरत थी इसलिए उन्हें ट्रीट्मेंट के लिए जाना पड़ा था लेकिन क्रिटिकल सरजरी उनकी हुई थी उस वक्त नेक्श नाइन यूज़म से टर्पतिक रिपोर्ट